Hello Friends, आज मैं आपको 2016 की आसकर विनिंग मूवी Moonlight Explain करने वाला हूँ हम बजबन से लेकर जैसे बड़े होते जाते हैं और इसके साथ-साथ ही अपने identity पार लेती है इसी एक subject पर यह मूवी है यह मूवी इसके साथ बहुत सारे lessons हमें सिखा कर जाती है तो चलिए शुरू करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमारा first character One हमें दिखता है One जो होता है यह एक drug dealer होता है इसके नीचे बहुत सारे आदमें काम करते हैं इसके जो drugs होते हैं यह ही distribute करते हैं One एक जगा आया है यह हमें दिखता है और इसका जो drug dealer होता है इससे पता विगरा पुछता है क्या चल रहा है यह सब उससे पुछता है जब इसको पता चल जाता है कि business विगरा किस तरह से चल रहा है इसके बाद हो आज से चला जाता है नेक सीन में हम देखते है कि एक चोटे से लड़की की पीछे बहुत सारे लड़की भाग रहे है इसे यह सब मारने वाले होते हैं तो यह बहुत जोर से भाग रहा होते है यह हमारा main character है और इसका नाम है Sharon यह सब little बुला थे है यह भाग भाग कर एक सुमसांग building में आ जाता है वह आवो छुप जाता है जो जुआन था इसका काम हो चुका है तो वो directly इस building में आ जाता है यह जो building होती है यह बहुत सारे लोगs drugs करते है यह हमेशा इस building को चेक करता रहता है क्योंकि यह drug sale करता है और इससे जादा कुछ trouble नहीं चाहिए यह जो बंदर आता है तो little को देखता है little बहुत दरा हुआ होता है वो कहता है कि मुझसे डरने के कोई भी जरूरत नहीं है मैं यहाँ से जा रहा हूँ उसे वो बहार आने के लिए बोल रहा होता है यहाँ नहीं रुख सकता है यह सब उसे कहता है little बहुत दरा हुआ होता है और वो बहार नहीं आ रहा होता तो कहता है कि यहाँ से मैं अब restaurant में जाने वाला हूँ तुम मेरे साथ आ सकते हो हम दोनों lunch कर सकते हैं लिटल फिर मान जाता है और ये दोनों restaurant में आ जाते हैं ये से बहुत सारा खाना देता है और फिर पुछता है कि तुम कहा रहते हो मुझे तुमारे घर तुम्हें छोड़ना पड़ेगा मैं तुम्हें ऐसे मेरे buildings में नहीं छुपने दे सकता वान लिटल से बुलवाने के लिए उसका जो खाना होता है ये प्लेट जीन लेता है लिटल अब और भी shutdown हो जाता है फिर वो बोलता है कि मैं तुम्हें ऐसे नहीं करने वाला उसका खाना उसे वापस दे देता है उसे कहता है कि जितना टाइम तुम लेना है तुम ले सकते हो वान लिटल को फिर अपने गल्फरेंड के पास ले कराता है वो कहता है कि तुम से कुछ न कुछ तो बोलवाई लेगी वहान की गल्फेंड का नाम डेरेसा होता है डेरेसा लीटल के पास बेटती है जब रात होचाती है तो उसे डिनर देती है डेरेसा जब उसे पूछती है तब ये कुछ भी बोलनी रहा वह कहती है कि पहले तुम सब कुछ खापी लो उसके बाद हम बात करेंगे वहान कहती है कि ये वो सही से करता है पर कुछ बोलता भी नहीं डेरेसा कहती है कि तुम्हें कोई भी फोस नहीं करने वाला बोलने के लिए लीटल कहती है कि मेरा नाम शायरान है पर मुझे सब लीटल बुलाते है वो कहती है मैं तुम्हारे नाम से ही बुलाऊंगी ये फिर थोड़ी थोड़ी बाती करता है और कहता है कि वो कहा रहता है ये अभी घर जाने के लिए रेडी नहीं होता टोरेसा बोलती है कि आज रात तक तुम यहां रह सकते हो कल सुबा वान उसे छोड़ कर आएगा नेक्स दिन वान लिटल को उसके घर चोड़ने आता है उसकी मदर होती है इसके लिए बहुत ही वरिट होती है वो लिटल को कहती है तुम्हें घर आना था तुम कहाँ चले गए थे वान को देखकर यहां बहुत ही परेशान होती है वान कहता है कि उसने इससे कहा वाया था वान अब यहां से जाने वाला होता है तो लीटल से हाइफाव लेना चाता है लीटल की जो मदर होती है यह उसे नहीं करने देती है लीटल को अंदर लेकर जाती है लिटल जब टीवी लगाने लग जाता है तो उसे कहती है अब तुम्हें टीवी में लगाने नहीं दूँगी उसे बुक पढ़ने के लिए बोलती है नेक्स दिन में हम दिखता है कि लिटल अपने फ्रेंज के साथ खेल रहा होता है यह फुटबॉल खेल रहे होते है जो सब लड़के होते हैं बहुती स्ट्रॉंग होते है शायरान इनसे कीपब नहीं कर पाता है थोड़ी देर बाद यहां से निकल बढ़ता है उसके पीछे पीछे उसका एक फ्रेंड होता है केविन हो आने लग जाता है वो कहता है कि मुझे भी अब इतना इंट्रेंस नहीं इनके साथ खेलने में यह दोनों फिर बात करने लग जाते हैं केविन कहता है कि तुम बहुती सॉफ्ट हो ऐसा होने लगता है तुम कभी-कभी उनने दिखाना चाहिए कि तुम सॉफ्ट नहीं हो लिटल भी इसके लिए अगरी करता है केविन फिर उसे धक्का देता है वो कहता है कि मुझे दिखाओ कि तुम सॉफ्ट नहीं हो यह दोनों फिर एक दूसरे के साथ लड़ने लग जाते है और यह जब खतम हो जाता है तब केविन उसे कहता है कि इसी तरह से तुमें अब उनसे भी fight करना है केविन एक अच्छा friend होता है वर्ल में कैसे उसे रहना है यह उसे यहाँ सिखाता है नेक्स दिना में दिखता है कि वोन के पास फिर से रिटल आचुका है वान फिर उसे बीच पर लेकर जाता है ये दोनों जब पानी में जाते है तब उसे तेरना कैसे ये सिखाता है ये हो जाने के बाद वो बीच के सैंड पर विटते है वान अपने बच्पन की स्टोरी सुनाता है वो कहता है कि एक दिन हम ब्लॉक पर खेल रहे थे तोड रहे थे तब एक ओर लेड़ी मुझे मिली थी ये रात थी तब उसने मुझे कहा था जब ब्लैक लोग रात में घुमते है मुनलाइट उन पर पड़ता है तो ब्लू चमकते है वो मुझे तब से ब्लू पुलाने लग गई थी लिटल उसे पुछता है कि क्या तुमारा नाम ब्लू है वोन कहता है कि नहीं मेरा नाम ब्लू नहीं है तुम किसी और को डिसाइड नहीं करने दे सकते कि तुम क्या बनने वाले हो तुम क्या हो तुम क्या करने वाले हो ये कभी ना कभी तुमें ही decide करना पड़ता है रात में वन लिटल को छोड़ने के लिए आता है उसे थोड़ी सी pocket money भी देता है लिटल की मदर वन के मुझ पर ही दरवाज़ा बन कर लेती है लिटल की मदर के साथ और एक आदमी आज आया हुआ होता है लिटल के साथ उसके जो फ्रेंड होते है यहामेशा उस पर पिक करते रहते है उसे कभी भी चेन से नेरे ने देते निक सिन में रात दिखाए गई है और गौन स्टीट पर होता है स्टीट पर अपना जो डीलर होता है उसके साथ खड़ा होता है वो अपने डीलर को कह रहा होता है कि किसी को भी यहाँ स्मोक करने मत देना वो जो सेल करते है यह कभी भी उसका धुआ यहाँ से निकल रहा है यह किसी को पता नहीं चलना चाहिए थोड़ी देर बाद जब वो देखता है तो पर एक गाड़ी से smoke आ रहा होता है अपने डिलर को डाटता है और वहाँ इस situation को handle करने के लिए चला जाता है इस गाड़ी में जब वो देखता है तो लीटल की मदर और जो आदमी पहले हमें दिखाये गया था यह वहाँ बेटे हुए है और यह दोनों smoke कर रहे है वहाँ इन दोनों को डाटता है और फिर लीटल की मदर इस पर चीट जाती है उसे पताता है कि लीटल हमेशा उसके पास आ जाता है चीट कर उससे कहती है क्या तुम उसे बड़ा करने वाले हो वान कहता है कि मैं नहीं तो क्या तुम करोगी यानि कि वो ड्रग्स वगरा करती है तो अच्छी मदर नहीं है ऐसा हुसे कहता है लीटल की मदर कहती है तुम भी ड्रग डिलर हो तुम भी उसे बड़ा नहीं कर सकते क्या तुम उसे बताओगे कि लड़िये उसे क्यों चिटाते है लिटल गे होता है इसलिए उसे सब बहुती ट्रबल देते है लिटल अभी छोटा है इसलिए उसे पता नहीं है इसे किसी ना किसी को तो बताना पड़ेगा इसलिए उसे पूच रही होती है क्यों उसे जता रही होती है ये सब बताना One की responsibility नहीं है Little की Mother drugs करती है Bad company मों रहती है इसलिए One के पास वो हमेशा आता रहता है एक दिन सुबा भी वो ऐसे ही आया हुआ होता है वो table पर side पर बैठा होता है One से कहता है तब तुम्हें पता चलेगा कि ये बहुत ही गलत था मैं अब उसे बहुत ही जादा मिस करता हूँ Little One से question पुछता है वो कहता है कि सब लोग मुझे faggot बुलाते है इसका क्या मतलब होता है One कहता है कि gay लोग को बुरा फिल कराने के लिए कुछ लोग एक word यूज करते है Little पुछता है कि क्या मैं gay हूँ तो वो कहता है कि तुम्हें figure out करना पड़ेगा ये कोई तुम्हें नहीं बता सकता टेरे से बोलती है कि तुम्हें ये लोग बोलते है ये सही नहीं है ये तुम्हें ये नहीं बुला सकते वोहाँ से बुछता है कि क्या तुम drug sale करते हो वोहाँ बोलता है कि हाँ आप में drug sale करता हो लिटल की मदर ये पाय करती है ये ड्रक्स करती है ये सुनकर वो वहाँ से उठकर चला जाता है इस movie में हमें लिटल के अलग अलग time period दिखाये जाएंगे जो first time period था उसका नाम इन्होंने लिटल रखा था अब जो next time period आता है इसमें लिटल टीनेज में है वो स्कूल में वेगरा है और इस period का नाम उन्होंने शायरान रखा है यानि कि लिटल से शायरान तक इसकी transition जो है ये हमें अब दिखाई जाएगी ये time period start होता है और हमें दिखता है कि लिटल को जिस तरह से बच्चे बच्च्चे बच्च्च में चिड़ा थे थे अभी विए वेसे ही चिड़ा रहे है classroom में उसे कुछ बच्चे चिड़ा रहे होते है और वो कुछ बोल देता है इसी वज़े से वो detention में आ जाता है उसके बच्पन का फ्रेंड केविन भी हमें दिखता है ये भी detention में होता है जब लिटल उसे पूछता है कि वो क्यों detention में है तो केविन उसे कहता है कि मैं एक लड़की के साथ intimate हो चुका था और इस स्कूल में होता है तो इसलिए एक प्रोफेसर इसे पकड़ लेता है अब इडिटेंशन में है कि उनसे कहे कर जाता है कि ये बात किसी को भी पता नहीं चली चाहिए लिटल जब घर पर आता है उसकी मदर उसे कहती है कि आज रात तुम यहां नहीं रुख सकते है आज मेरे पास company है यानि कि उसके पास कोई आने वाला है इसलिए लिटल फिल टेरेसा के पास आ जाता है लिटल को खाना अगरा देती है और खुद पीने लग जाती है वो कहती है क्या तुमें में ड्रिंग्स दू ये वो जोक कर रही हुदी है क्योंकि गवान जो था वो हमेशा उसे ड्रिंग्स देता था हमें यहां पता चलता है कि गवान अब गुजर चुका है लिटल को खान के बारे में ज़्यादा खुछ नहीं बोलता क्योंकि वो उसके लिए फादर फिगर जैसा था लिटल सर नीचे रख कर अपना खाना खा रहा हुता है तेरेसों से कहती है यह सर डर डर कर तुमें मेरे हाउस में नहीं रहना है तुम इस घर में प्राइट से अपना सर उपर रख कर रह सकते हो लिटल सिर्फ नौर करता है वो कहती है कि मैंने जो सब का है वो तुमें फेस से कहना है वो ज़्यादा बोल सके इसलिए उसे ट्रेन करती है रात होती है तो उसके लिए बेड बनाती है वो कहती है तुम्हें बेड बनाना नहीं आता था लिटल को रात में सपने में अपना फ्रेंड दिखता है सुभा होती है नेज दिन लिटल अपने घर जाता है इसके जो मदर होती है इस घर के बाहर होती है और दर्वाजा लॉक हो चुका होता है वो से दरवाजा खोलने के लिए बोलती है और इसके बाद उसके पैसे माँगने लग जाती है यहां इसकी मदर हमें टूइची दिखती है यानि कि इसको ड्रुग्स की ज़रूरते और इसे मिलनी रहे इसके पास पैसे भी नहीं है तो लीटल से वो पैसे मांगती है लिटल इसे दे नहीं रहा होता तो जबरदस्ती इसके pocket वेगरा चेक करने लग जाती है लिटल race करने के लिए अपने room में जा रहा होता है तो उसे कहती ही कि तुम्हें आप school जाना है वो घर से उसे बाहर निकाल देती है स्कूल से लिटल जब टेरेसा के पास जा रहा होता है उसके स्कूल मेंट फिर से उसे घेर लेते है उसे पुछते हैं यहां तुम कहा जा रहे हो उन्हें पता होता है कि टेरेसा के पास जाता है वान मर चुका है, टरेसा के बारे में वो गंदी-गंदी बाते बोलने लग जाते है लिटल इस पर चीट जाता है, उसके क्लासमेट कहते है कि क्या तुमें कुछ ट्रबल चाहिए लिटल लड़ जाता है और कहते है कि मुझे कोई भी ट्रबल नहीं चाहिए उसका क्लासमेट फिर उसे छोड़ देता है आज लिटल को घर पर भी नहीं जाना होता और टेरेसा को भी मिलना नहीं होता तो डिरेक्ली बीच पर आ जाता है बीच पर थोड़ी देर बाद केविन आता है केविन यहाँ आसपास रहता है तो उसे देखकर यहाँ सप्राइस होता है केविन हमेशा उसे ब्लैक बुलाता है यह उसके लिए उसने निकनेम रखा होता है लिटल उसे पूझ भी लेता है क्यों तुम मुझे ब्लैक बुलाते हो वो कहता है कि मैं पैल से बुलातो जिसा सब कुछ ठेर चुका है लीटल कहता है कि इतना शानत है कि खुद की हार्ट बेट में सुन सकता हो केविन कहता है कि इतना सही है कि रोना आ जाए लीटल बोलता है कि क्या तुम रोते हो वो कहता है कि नहीं मैं सिर्फ बोल रहा था लीटल कहता है कि मैं बहुत रोता हूँ मुझे बहुत सारी चीज़े करने का मन करता है यानि कि उसके जो classmates है या जो world है इसे उसे जगर जाना है ऐसा उसे हमेशा लगता रहता है केविन और शायरोन फिर एक दूसरे का हाथ पकरते है और वो एक दूसरे को किस कर लेते है केविन फिर लीटल को अपने घर छोड़ देता है वो उससे बुशता है क्या तुमने ऐसा कुछ कभी किया था लीटल ने ऐसा कुछ भी नहीं किया होता वो नौड करता है और वहाँ से चला जाता है लीटल जब गर पर आता है तो उसकी मदर उसे फिर से पैर से अपने पास बुलाती है इसकी जो मदर है यह जब भी कलीन होती है या डॉःग्स वर नहीं होती तो ईब बहुत ही अच्छी पैरेंट होती है ड्रक्स के नशे में जब वो peaceful होती है तभी भी वो अच्छी parent बन जाती है जब भी वो drugs कर रही होती है जब उससे craving हो रही होती है तो ये कुछ भी करने लग जाती है ये एक responsible parent नहीं रहे थी वो यहाँ रात में little से कही थी है कि वो उससे बहुत प्यार करती है नेक्स दिन हमें school दिखाया गया है लिटर का जो classmate होता है जो उसे हमेशा position करता रहता है अब वो Kevin के पास आया हुआ है ये classmate Kevin को कहता है क्या तुम्हीं याद है जब हम जोटे थे तो एक game खेला करते थे ये जो game होता है इसमें ये किसी और के पास point करेगा Kevin जो है इसे जाकर उसे मारना पड़ेगा अगर कोई blame आया तो ये Kevin पर नहीं आएगा ये classmate पर ही आएगा ये classmate फिर Kevin से कहता है हमें फिर से करना चाहिए इस भार का जो target होता है ये little होता है यानि कि अब Kevin को little को मारना पड़ेगा जब school खतम होती है तब little के सब classmate उसे घेर लेते है Kevin को उसे मारने के लिए बोलते है Kevin उसे एक punch करता है और खेता है कि तुम नीची ही जुक करो Kevin उसे मार रहा है तो little को बहुत ही बुरा लगता है और वो नहीं मानता वो फिर से उट जाता है Kevin फिर उसे बहुत मारता है थोड़ी देर में school की authorities वहाँ जाती है अब next year में हमें little एक counselor से बात करता हूँ दीखता है एक counselor उसे कह रहे हुथी है जिसने भी तुमारे साथ ये किया है इसका नाम तुमें बताना पड़ेगा तुम जिस सब से गुजर रहे हो ये मैं समझ सकती हो लिटल कहता है तो एक कुछ भी नहीं पता कि मैं क्या मैसूस कर रहा हूँ लिटल केविन पर rat नहीं करना चाता लिटल किसी का भी नाम नहीं बजाता और वहाँ से चला जाता है नेक्स दिन जब वो क्लास्म और में आता है तो एक कुर्सी लेता है और जिसमें ये सब केविन को करवाने के लिए बोला था उस पर एक कुर्सी ढाल देता है ये लड़का बहुत ही ज़ादा इंजरूट हो जाता है पुलिस को कॉल कर दिया जाता है और ये जेल में चला जाता है ये इसके लाइफ का टाइम पेरेट खतम हो जाता है पहला जो टाइम पेरेट था उसे लीटल बुलाय गया था और इस टाइम पेरेट को शैरान बुलाय गया था अब लीटल की शायरण में transition हो चुके है इसमें करे जा चुका है और अब ये जेल में जा चुका है अब जो next time period हमें दिखाय जाता है इसमें लीटल अब बढ़ा हो चुका है ये fully grown man बन चुका है अब ये शायरण बन चुका है तो हम इसे शायरण ही पुकारेंगे इस time period का नाम उन्होंने black रखा है इसका जो significance है ये movie के last में मैं आपको बताऊँगा जब हम इस बाद शायरण को देखते है ये body builder बन चुका है ये सही तरीके से reach भी हो चुका है इसके पास apartment, एक अच्छी गाड़ी ये सब कुछ है वहाँ जिस तरह से drug dealer था उसी तरह से ये भी drug dealer बन चुका है ये किसी और शेहर में रहता है वहाँ जिस तरह से city में घुमता था सब report वहेरा लेकर घर चला जाता था उसी तरह से शायरण भी अब करता है बच्पन में शायरण बहुत ही शाय था ज़्यादा कुछ बोल नहीं पाता था अब बढ़ा हो चुका है तो उसमें बहुत ज़्यादा confidence आ चुका है ये किसी को भी डरा सकता है धमका सकता है अभी वह ज़्यादा कुछ बोलता ने पर वो सही तरीके से आप बोल लेता है उसका street dealer उसके flat बराता है उसे पैसे देता है तो शायरण उसे कहता है तुम्हारे पास आज कुछ कम पैसे है ये dealer थोड़ा सा डर जाता है उसे धमकाता है ये dealer कहता है कि मैंने सब कुछ लाया है शारण उसे धमकाता है, कहता है कि क्या तुम मुझे लायर बुला रहे हो यह situation ज़रा tense हो जाती है, तब शारण हस देता है वो कहता है कि मैं सिर्फ तुमारा मजा कले रहा था इसा कुछ भी नहीं है, तुमने इस बार बहुत ही अच्छे पैसे लाए है उसे वो पैसे देता है, और वहाँ से निकाल देता है जब रात हो जाती है, तो शारण की answering machine पर एक message आता है इसकी mother का होता है, उसकी mother से कहती है कि तुम मुझे visit करने के लिए आ सकते हो, वो उसे miss करती है उसे मिलने के लिए उसे आना चाहिए, वो इस message पर उसे बताती है लिटल को रात में नीन में गरानी आती, तो वो अरकाट वेकर करता है थोड़ी दिर बाद उसे एक call आता है, यह जो call होता है, यह केविन का होता है जब केविन अपने आपको introduce कराता है, तो शारों बिलीव नहीं कर पाता केविन कहता है कि टेरेसा से मैंने तुम्हारा नमबर लिया था केविन पूछता है कि क्या तुम्हें याद है कि मैं कौन हूँ, वो कहता है कि हाँ, मुझे मालू मैं कौन बोल रहा है केविन कहता है कि मैं जोज या अटलांटा में रह रहा हूँ, यानि कि शारों की मदर जहां रह रह रही हुती है, वो ही वो रह रह रहा होता है केविन उसे sorry कहता है, वो कहता है कि जो सब हुआ, इसके लिए मुझे बहुत ही बुरा फिल होता है यह सब होना नहीं चाहिए था केविन अब शेप बन चुका होता है इसने भी कुछ गिलित रास्ते चुने थे और इसकी वज़े से वो जेल में जा चुका था जेल से वापस आने के बाद इन्हें प्रोबेशन करना पड़ता है इसे एक स्टेडी जॉब चाहिए इसलिए एक कुक बन चुका है वो शेयरोन को कहता है कि कभी तुम यहाँ आए तो मैं तुमारे लिए कुक करूँगा शेयरोन फिगर आउट नहीं कर पाता कि इसने इसको क्यों कॉल किया है केविन उसे कहता है कि रेस्टारंट में एक आदमी आया था उसने एक गाना चलाया था इसके बाद तुमारी याद मुझा आ गए इसलिए उसने कॉल उसे किया होता है यही यह कॉल खतम हो जाता है और हमें शेयरोन अब ड्राईव कर रहा है यह हमें दिखता है वाडलांडा में आ रहा है पहले वो अपने मदर से मिलने जाता है शारान को रात में बुरे सबने आते है यह उसकी मदर को पता है उसकी मदर उसे कहती है किसी से तुम इसके बारे में बात कर सकते हो प्रोफेशनल से बात कर सकते हो शारण इस पर कुछ भी नहीं बोलता शारण की मदर्ज होती है अब ओल्ड एज फैसलिटी में होती है अब एक लीन हो चुकी है डगस वहरा कुछ भी नहीं करती इसे पता है कि शारण क्या काम करता है यह फिर उसे अड़वाइस करती है वो कहती है कि मैं बुरी थी मैं जो सब काम किये है यह बहुत गलत किये है पर तुम्हें भी यह करना पड़ेगा ऐसा कुछ भी नहीं है तुम हमनी लाइफ सही से कर सकते हो तुम्हारे पास चांस है कि तुम सही रास्ते पर चल सकते हो शैरोन फिर वहाँ से जाने लग जाता है उसे बेटने के लिए बोलती है वो कहती है कि तुम्हें पता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ तुम्हारा सब कोज अच्छा हो यही मैं चाहती हूँ यह उसे स्वारी बोलती है और यह दोनों रोने लग जाते है था इसलिए अब उसके लिए वो कुक करने लग जाता है केविन उसके लिए डिशेश वगरा लेकर आता है वो इसके पास वाइन भी होती है यह भी वो पूर करता है शारौन बोल रहा होता है कि मैं पीता नहीं क्योंगी वो इससे टेस्ट नहीं कर पाता इसके बाद शारौन लिए जो डिनर बनाया होता है शारान को बहुत यह अच्छा लगता है यह केविन नोटिस करता है केविन अब रेस्टोरान चला रहा होता है तो उसे कुछ काम होता है तो यहां काम कहने लग जाता है अपना काम खतम होने के पाद वो फेसे केविन के पास आता है केविन अपन को पता चलता है यह शारान से पुच्छता है इसे इंसीडन के बाद इस deadline ripped everything कि जेल में में चला गया था वहाई गैंग्स्टर से उसकी मुलागात हुई थी उसके लिए इसने काम करना शुरू कर दिया और जिस तरह से टाइम गुजरता गया इसे अच्छे से काम करता गया और एक बड़ा डिलर अब यह बन चुका है केविन सप्राइस होता है कि यह काम चला था जिससे मुझे तुम्हारी याद आगे शारण को इस पर बिलिव नहीं हो पाता केविन फिर उटता है और एक गाना चलाता है इस गाने में दो लवर एक दूसरे जुदा हो गए थे जब फिर से मिले है तो इसको बहुत ही अच्छा लग रहा है यह इस गाने के बोल होते है जब केविन की शिफ्ट कतम हो जाती है तो शारण और वो गाड़ी में केविन की घर पर आ जाते है शारण ने बहुत पी ली होती है तो इसलिए उसे जारा डीजी मैसूस होने लगता है केविन उसके लिए कौफी बना रहा होता है केविन उसके कहता है कि मैं तुम् पर शारान उसका sentence interrupt कर देता है, वो कहता है कि लास्ट टाइम जाने के बाद मैं आप फिर से रोज अप हुआ हूँ, मैं जैसा था, वो गलत था, मैंने आप काम किया है, और मैंने अमने लिए कुछ बना लिया है, मेरा जो पास था, इससे मैं आप उपर उट चकाओ, केविन कह करता है कि ये भी सही है, शारान केविन के बारें पूछता है, केविन कहता है कि लोग हमेशा मुझे जो भी करने के लिए बोलते रहे, वो मैं करता रहा, कभी मुझे जो फॉलो करना था, जो मुझे अच्छा लगता था, जो मुझे करना था, ये कभी मैं करनी पाया, शारा पिर उसे कहता है कि तुम ही एक आदमी हो जिसने मुझे टच किया था केविन फिर उसके पास जाता है और एक दूसरे को सहारा दे रहे हैं यह हमें दिखता है इस सीन के बाद हमें छोटा शायरान दिखाए गया है इस सीन का अब हम मीनिंग देखेंगे जैसे हम छोटे होते हैं तो हमारा जो भी स्टगर होता है यह कंट्रोल के लिए होता है जैसे हम बड़े होते चाते हैं तो अपने आप पर हमारा कंट्रोल आता रहता है अवाज जो सीचेशन है इसको भी हम कंट्रोल कर सकते हैं इसके लिए जो भी सब चीज़ें हमें करने होती है, यानि के एजूकेशन जॉप या कुछ न कुछ पैसे कावाना, यह समूप करते हैं, जो मारी लाइफ का जो कंट्रोल होता है, यह हम पाते रहते हैं, जब आप किसी रिलेशन्शिप में आतो, तो एक कंट्रोल पाने के लि रिलेशन्शिप में हम फिर से वैसे महसूस करने लग जाते हैं, शारौन जब केविन के पास होता है, तो वैसे ही महसूस करता है, इसलिए हमें जब शारौन चोटा था, उसका एक सीन दिखा गया है, यह जो टाइम पेरेट था, इसका नाम ब्लैक था, केविन उसे ब्लैक सामना कर पाता है, पर फिर भी अकेला ही होता है, अब जब वो केविन से मिल चुका है, अब वो अकेला नहीं है, जैसा शारौन है, केविन उसे वैसे ही जानता है, एक दूसरे का साहरा बन चुके है, इस लास्ट रेम के साथ यह मूवी एंड होती है, ग्रोइंग अप पर अगर आपको वीडियो चलागा, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा, मैं बहुत सारी मूविज लेकर आत रहता हूँ, तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे, और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा, हम फिर से मिलेंगे और ए आपका खैल रिखिया